नाभी पर रेकलो एए छोटी सी चीज पेट तुरंद एकदम से सिकड़ कर अंदर हो जाएं हाँ दोस्तों पेट में चर्वी मतलब मोटापा एक बहुत बड़ी बीमारी है आज के समय में हर कोई इस समस्था से जुज रहा है फिर चाए बच्चा, बुड़ा या फिर जावनी जूना हो खस करके मोईलाव को तो पहुत जल्दी ही मोटापा की समस्था का समना करना पड़ता है आमतोर पर सरीर में चर्वी, कमर और पेट के पास जमा होता है और जिसकी वज़ा से लोगों को हाई कोलेस्टरल, हाई ब्लाड पेसार, कमर दर्थ, घुड़नों का दर्थ और दिल से जुड़ी कई बिमरी का समना करना पड़ता है और इसलिए हर कोई मोटापा और बड़ा हुआ पेट कम करने के उपाई के बारे में सोचते रहते हैं लेकिन फिर भी ये मोटापा पेट की चर्वी को कम नहीं कर पाते हैं जिस करण बैक्ती को चलने फिनने में परिसानी होती है तो आज मैं आप सबको एक ऐसी चीज़ के बारे में बतने जा रहा हूँ जो आपके बड़ा हुआ पेट को पेट की चर्वी को मोटापा की परिसानी को हमेशा के लिए खतम कर देगा अगर आब ये कर लेते हैं तो तो वीडियो को अंतक दिखिए और जो चैनल में लहे हैं प्लीज वो चैनल को साथ्सक्रेब करके बेल आइकन को अल करें ताके कोई विजानकरी मिस ना होने पाए तो चलिए सुरू करते है नारियल का तेल याने कोकोनाड विल दोस्तो हम सब अपने बालों में अपने स्कीन में इसका इस्तेमल बहुत ज़्यादा करते हैं ताके बाल और स्कीन खुबसूरत दिखे इसके लब नारियल का तेल खाने में भी यूज किया जाता है बहुत से लोग इसे खाने में भी यूज करते हैं इससे खाना आसने से डाइजेस्ट होता है नारियल तेल के बहुत सारे फाइदे हैं ये बालो को रोज लगाने से बालो को सौफ्ट साइनिंग करने के लिए बालो की खुबसूरती बढ़ाने के लिए साथी बाल जहनना और स्कैल्प को ड्राई होने से बचने में भी मदद कर ये स्कीन के लिए यूज किया जाता है नारियल का तेल सभी स्कीन टाइब के लिए अच्छा होता है इसमें बहुत सारे वीटम्मीन के साथ-साथ एंटी बैक्टरियल और एंटी एजिंग प्रोपाटीज भी होते हैं जो तोचा के लिए काफी फायदमिद होता है लेकिन क् आपने नवी पर कभी नारियल तेल का यूज किया है नहि Somete किया है तो आगी से करना सुरू कर दे क्यूंकर आप जानकर हैरन हो जाएंगे अगर आप नारियल तेल अपने नवी पर पेटींद में 15-20 मिनुट के लिए मालिस करते तो आप देखकर देंग रह जाओगे आपक करवी को बहुत तेजी से पिगल देगा कुछी दिनों में पेट सिकोड कर अंदर हो जाएगा तो है ना नारियल तेल के चौकाने वाले फाइदे तो आए इसे लगने की विधी भी जान लेते हैं तो पहले तीन से चाच चमच नारियल तेल को गरम कर ले फिर उस तेल की दो से तीन बुंद अपने नाभी पर डाले और उसे पांच मीट ऐसे ही रहने दे फिर उसे और तिल डालकर तेल को हलके हलके हातों से अच्छी तरह मसच करें 15 से 20 मिनिट के लिए ध्यान रहे तेल ज्यादा गरम ना हो आप जितना सायन कर सकते हैं उतना ही गरम मालिस करें अपने लाइक शेयर और सब्सक्राइब चैनल यह एकदम से फ्री होता है और थैंक्स पर वाचिए तो मेरे प्यारे दोस्तों अब सब की धेर सरे प्यार के साथ मिलते हैं फिर आगली वीडियो पर तब तक के लिए जाए हिंद जाए भारत